प्यारे बच्चों नमस्कार। आपके कंपार्टमेंट की परीक्षा में अब गिनने के लिए कुछ दिन, दिन बचा ही नहीं है, कहने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। अब क्या है, कौन सा कपड़ा पहन के जाना है, कौन सा कलम लेके जाना है, एडमिट कार्ड के साथ साथ और क्या लेके जाना है। आधार कार्ड तो जानते ही हैं, लेकिन और क्या लेके जाना है। 500 की नोट लेके जाना है कि 200 की नोट लेके जाना है। नोटों को लेके जाना है तो सिर्फ उसके लिए होटल में कुछ खर्च करके कुछ खाना पीना है कि 500 की नोट को कहीं चिपका देना है। तमाम ऐसे सवाल आपके जहन में इस समय उथल पुथल कर रहे होंगे। मैं एकदम से सही बोल रहा हूँ। और बहुत सारे बच्चे इसमें हैं जिनका एग्ज़ाम सेंटर उनके घर से 50 किलोमीटर दूर, 40 किलोमीटर दूर गया है। पहले तो ये बता दो comment में कि तुम्हारा सेंटर कितना किलोमीटर दूर गया है। 20, 10, 15, 25, 50, 60, 70 कितना किलोमीटर दूर है। दूरी तो कम से कम 20 किलोमीटर इतना तो लिख सकते हो। 20 K M, twenty K M, fifty K M, sixty K M comment में लिख दो ताकि मुझे पता चले कि मेरे छात्र कितनी दूरी तय करके एग्ज़ाम देने जाएंगे। रही बात तैयारी जिनकी नहीं हो पाई है वे भी एग्ज़ाम देने जाएंगे, घर नहीं बैठना है। नहीं तैयारी हुई है, जो भी आप जानते हैं पहचानते हैं, आप उसी के हिसाब से लिख दीजिएगा। और अगर जिद्दी टाइप के आप हैं कि अगर ऐसा सोच रहे हैं कि अभी भी कुछ मिल जाए तो मैं पढ़ के जाऊंगा, पास हो जाऊंगा, तो उसके लिए फ़ोन नंबर मेरा स्क्रीन पे आ गया, इस पे फ़ोन करिए। 20 घंटे की वीडियो मैं दूंगा आपको। आप 20 घंटे की वीडियोस को 1.5x स्पीड पे करके देखना, 13 घंटे में ख़त्म। नहीं पूरा देखेगा, आधा देखेगा, 6-7 घंटे में ख़त्म। नहीं 70 नंबर पाएंगे, 40 नंबर पाएंगे, 40 नंबर भी आपकी बेइज्जती होने से आपको बचा देगा। तो डिसाइड आपको करना है कि फ़ोन आपको करना है कि नहीं करना है, टाइम देना है कि नहीं देना है, पास होना है कि नहीं होना है, बेइज्जत होना है कि इज्जत पाना है, ये आप डिसाइड करेंगे। खैर आज का ये टॉपिक तो नहीं है। जो लोग सीरियस होंगे, गंभीर होंगे, फ़ोन करके ले लेंगे वीडियो, रात दिन मिल के पढ़ लेंगे, क्योंकि उन 20 तारीख को इंटर वालों के दिन में 2 बजे से परीक्षा है। आज अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो 20 तारीख को 2 बजे से पहले ज़रा सोच लीजिए। मोबाइल तो आप स्कूल के गेट तक ले जाएंगे, चाहेंगे स्कूल के गेट तक उनको देखते रहेंगे। ये आपके ऊपर है कि आप कैसे जाते हो, चारों तरफ मौज करते हुए जाते हो कि मोबाइल से पढ़ते हुए जाते हो, ये आपके ऊपर है। ठीक है, खैर टॉपिक आपका यहाँ पर है UP board compartment परीक्षा 2024 लगभग समापन की तरफ। परीक्षा में केवल एक दिन भैया, एक दिन और बचा है। आज है 18, कल है 19, परसों है 20। तो 20 को तो आप किसी का सुनोगे नहीं, ना मेरा ना अपने घर के लोगों का। 20 को तो सोचोगे कि कैसे कैसे जाना है, कब सो के उठना है, किसके साथ जाना है, कौन दोस्त खलिहर है, कौन मेरे साथ जाएगा, उधर से मज़ा ले ले करके जा आया जाएगा, या इधर से ही पहले 4 घंटा पहुंचा जाए, घूम लिया जाए। फिर नया क्षेत्र में जाओगे तो मन करेगा ही घूमने का, तुम्हारा मन बहुत करता मैं जानता हूँ।
परीक्षा में जुगाड़ू छात्र क्या करें? सही बात है, कुछ ऐसे भी छात्र हैं जो कहेंगे अरे यार जिले पर तो मेरे फूफा जी हैं, उनकी बहुत पहचान है, किसी से बोल देंगे वो मेरा काम हो जाएगा, मेरे को कोई टेंशन नहीं, मैं फूफा के घर एक दिन पहले पहुंच जाऊंगा, जीजा के घर पहुंच जाऊंगा, मामा घर पहुंच जाऊंगा, और सबका जुगाड़ अपने अपने स्तर से लगना शुरू हो जाएगा। तो जुगाड़ू छात्र क्या करेंगे? तो भाई जिनके पास जुगाड़ है वे जुगाड़ करेंगे, चाहे धोखे वाला जुगाड़ हो चाहे रियल वाला जुगाड़ हो। जुगाड़ू लोग बिना जुगाड़ के चल ही नहीं सकते हैं। लेकिन एक बात और है, मेरे से बहुत सारे बच्चों ने comment में पूछा कॉपी में पैसे रखना सही या गलत है? ए भाई, कॉपी में पैसे रखना सही या गलत है, इसका कानून मैंने बनाया नहीं है। अगर आप रख देंगे या नहीं रखेंगे, कोई सजा होगी कि नहीं होगी, उसमें जज मैं बनूंगा नहीं, तो मैं कैसे बताऊं सही या गलत। अगर एक ह्यूमन नेचर के नाते, शिक्षक होने के नाते आप मेरे से पूछ रहे हो, तो मैं कहूँगा कि कॉपी में पैसे रखना गलत है। लेकिन कुछ छात्र ऐसे हैं, कुछ अध्यापक ऐसे हैं जिन्हें पैसे देने की और पैसे प्राप्त करने की इच्छा होती है। तो आपका अगर कॉपी में 500 या 200 का नोट रख दिया जाए और वो सही सलामत कॉपी जांचने वाले के सामने तक पहुंच जाए, उसके खोलने पर उसके सामने निकले, तो ये निन्यानवे परसेंट में से अंठानवे परसेंट उम्मीद कर लिया जाना चाहिए कि उस पैसे के रखने की वजह से हो सकता है कि आपके नंबर में कटौती ना हो, हो सकता है आपके नंबर में कटौती ना हो, जितने लायक आपने लिखा है उससे कम ना मिले, उससे ज़्यादा ही मिले। लेकिन ये बात बिल्कुल सत्य नहीं होगी कि कॉपी में रोल नंबर लिख दें या 500 नोट रख दें तो फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ऐसा नहीं बेटा। हो सकता है लालची किस्म का अध्यापक कॉपी पा जाए, 500-200 की नोट पा जाए, तो आप अगर 40 नंबर पाने वाले थे तो आपको 40 की जगह हो सकता है वो 45 दे दे, 46 दे दे, 50 दे दे, लेकिन 40 पाने लायक रहेंगे तो आपको 95 नहीं बनाएगा, 40 को बढ़ा के 95 नहीं बनाएगा, चाहे जितना आप नोट डाल दीजिए कॉपी में। तो कॉपी में पैसे रखने का मुझे लगता है मेरे ओपिनियन से फ़ायदा उतना ही है कि आप जितने लायक लिखे रहेंगे उसमें से कट पिट नहीं होगा, थोड़ी बहुत गलतियां आपकी इग्नोर कर दिया जाएगा। लेकिन कोई ईमानदार छवि का, ईमानदार विचार का अध्यापक आपके कॉपी जांचेगा, उसको पैसे से कोई मतलब नहीं रहेगा, तो आपके, आपने जो लिखा होगा सिर्फ वही आपको मिलेगा। काटने लायक लिखा होगा तो काटेगा, त्रुटियां रहेंगी तो त्रुटियों का काटेगा, राइटिंग खराब रहेगी, चौपट रहेगी, पढ़ने लायक नहीं रहेगा तो उसके लिए भी काटेगा, ठीक है।
तो वो जांचने वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि वो पैसा पाने के बाद क्या प्रतिक्रिया करेगा। आप ज़रा सोच लो, आप अगर टीचर्स के नेचर्स को जानते हैं तो उस हिसाब से अपना डिसीजन लीजिएगा। मैं घुमा फिरा के बात नहीं कर रहा हूँ, सही भी है गलत भी है, दोनों तरीके से है, ठीक है। अब आपके ऊपर है कि आप रिस्क लेना चाहते हो कि नहीं लेना चाहते हो, गंवाना चाहते हो कि पाना चाहते हो, ये सब आपके ऊपर है, ठीक है। खैर, comment में लिखिएगा कि आप कितने किलोमीटर दूर एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ये comment में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि दो बजे से परीक्षा है तो आप सुबह दस बजे निकलोगे कि नौ बजे निकलोगे कि आठ बजे निकल जाओगे, बस से जाओगे, ट्रेन से जाओगे, बाइक से जाओगे, किराए से जाओगे, या ऑटो से जाओगे, साइकिल से जाओगे, पैदल जाओगे, ये आपकी व्यवस्था है। अब आप अपनी व्यवस्था के मालिक हो तो comment में लिखिए। अगर आप मान लो तीस किलोमीटर दूर जाएंगे तो आप comment में लिखिएगा थर्टी के एम, ठीक है। और जो मेरे चैनल से काफ़ी लंबे दिनों से जुड़ के जानकारी ले रहे हैं, अपडेट ले रहे हैं, वो comment में लिखेंगे extra words, M solution, M solution, M solution best, बस, ठीक है। दोनों कर सकते हैं, कोई एक कर सकते हैं, दोनों में दोनों कर सकते हैं या कोई एक कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, देखते रहिए M SOLUTION। Thank you.